जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, यहाँ पर हम हिस्ट्री के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, उनको यहाँ पर हल करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मयूर तख्त का निर्माण किसने किया था? तो मयूर तख्त का निर्माण किया था शाहजहां ने। मयूर तख्त को मयूर सिंहासन भी कहा जाता था, ठीक है, मयूर सिंहासन भी कहा जाता था। फारसी में इसको क्या कहा गया है? फारसी में इसको तख्त ए ताउस भी कहा गया है। पहले इसको रखा गया था कहाँ? आगरा में, जिसकी स्थापना किसने कराई थी? सिकंदर लोधी ने। आगरा में रखा गया, उसके बाद लाल किले में इसको रखा गया था, ठीक है, नई दिल्ली के लाल किले में। अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चार मीनार को किसने निर्मित करवाया था? तो कुली कुतुब शाह ने ये निर्माण इसका करवाया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी बात करें चार मीनार कहाँ पर स्थित है, तो हैदराबाद में ये स्थित है, ठीक है, हैदराबाद में ये स्थित है, ठीक है। कब करवाया था ये भी कई बार प्रश्न बन सकता है, तो पंद्रह सौ इक्यानवे, ठीक है, पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में ये इसका निर्माण हुआ था। किसका? चार मीनार, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? ये है हैदराबाद में। अगला हमारा प्रश्न है हमारा, गौतम बुद्ध की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? तो गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर में, ठीक है। कई बार जन्म स्थान पूछे तो लुम्बिनी कपिलवस्तु में इनका जन्म हुआ था, मृत्यु हुई थी कुशीनगर में, ठीक है। अराउंड पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, ठीक है, बीसी में ही इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था, ठीक है, ईसा पूर्व यानी कि बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, लाल किले को किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो लाल किले को किसके द्वारा निर्मित किया गया था? शाहजहां ने इसको निर्मित किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, गुरुमुखी लिपि के जन्मदाता कौन थे? तो गुरुमुखी लिपि के जो जन्मदाता थे वो थे गुरु अंगद देव, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, कई बार इनसे प्रश्न बनता है कि सिखों के पहले गुरु कौन थे, पांचवें गुरु कौन थे या फिर अंतिम गुरु कौन थे। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले गुरु की, ठीक है। पहले गुरु को आप नोट डाउन कर लीजिए, गुरु नानक देव थे। कौन थे? गुरु नानक देव, ठीक है, पहले गुरु हो गए। अंतिम गुरु, क्योंकि ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, ऑप्शन ए हो जाएगा अंतिम गुरु अगर पूछे। और जो हमारे गुरु हरि राय थे ये सातवें गुरु थे, ठीक है। जो गुरु अंगद थे वो दूसरे गुरु थे, इस पर भी कई बार प्रश्न पूछते हैं। और जो पांचवें गुरु थे वो थे गुरु अर्जुन देव, ठीक है। तो आपको ये सारे एक्स्ट्रा बातें नोट डाउन कर कर लिखनी है, कहीं ना कहीं ये प्रश्न जरूर आएगा, मैं आपको बताता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई थी? तो ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई थी? तो Qutubuddin Aibak is right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा के किले में दीवाने खास किसके द्वारा बनाया गया था? तो दीवाने खास बनाया गया था शाहजहां के द्वारा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है, चाहे वो स्टेट लेवल एग्जाम्स हो या फिर सेंट्रल लेवल एग्जाम्स। कोणार्क मंदिर को किसने बनाया? तो नरसिंह देव प्रथम, कहीं भी आपको दिखे तो उसको टिक कर लेना है, क्योंकि नरसिंह देव प्रथम ने इस मंदिर का निर्माण किया था। और कोणार्क मंदिर, क्योंकि किसी भी मंदिर को अगर हम पढ़ते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि वो किस देवता का मंदिर है। तो ये सूर्य देव का मंदिर है, ठीक है, सूर्य देवता का मंदिर है। कहाँ पर स्थित है? तो उड़ीसा राज्य। अब उड़ीसा राज्य में कहाँ पर स्थित है? तो पुरी डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर ये स्थित है, ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो बाबर ने करी थी, ठीक है। किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, जो पानीपत का प्रथम युद्ध था, उसने लोदी को हराया 1526 ईस्वी में, और उसके बाद इसने जो है राज किया था। पहला क्या था? बाबर था, ठीक है। अंतिम पूछे तो बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह जफर द्वितीय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, कब करी? तो 1828 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई। सामाजिक धार्मिक आंदोलन था ये, ठीक है, जो ब्रह्म समाज है इससे रिलेटेड था, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। कई बार द्वारकानाथ भी पूछा जाता है तो उसने वो भी थे सहायक, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा गठित की। आत्मीय सभा कब गठित की? ये करी थी 1815 ईस्वी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की सबसे प्राचीन स्मृति ग्रंथ कौन सा है? तो मनुस्मृति, ठीक है। प्राचीन क्या है? स्मृति या धार्मिक ग्रंथ क्या है? मनुस्मृति, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। वेद पूछे तब ऋग्वेद होगा, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। शिवाजी की माँ का नाम था, शिवाजी की माँ का नाम क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा जीजाबाई, ठीक है, जीजाबाई क्या था? शिवाजी का माँ का नाम। अब क्योंकि शिवाजी क्या थे? मराठा जो प्रसिद्ध और वीर शासक थे, जय महाराष्ट्र वाले, तो इनके बारे में हमको ज्ञान पता होना चाहिए। हम मुगलों के बारे में पढ़ते हैं तो इनके बारे में भी पढ़ेंगे। तो 19 फरवरी, 19 फरवरी उन्नीस, हाँ, सॉरी, सोलह सौ तीस, सॉरी, सोलह सौ तीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। लगभग सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने पश्चिम में, पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की क्या करी थी? स्थापना करी थी, ठीक है। मराठा साम्राज्य के ये वीर क्या थे? राजा थे, योद्धा थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? सोमनाथ मंदिर है हमारा गुजरात पश्चिम में स्थित है, गुजरात ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि सोमनाथ मंदिर है तो ये किस देवता से संबंधित है? ये है शिव देव, शिव देवता यानी कि शिव मंदिर है ये, ठीक है। और ये काफ़ी क्या था? संपन्न मंदिर था।
और इसको जो सबसे पहले आक्रमण करके इसको लूटा था वो था महमूद गजनवी, ठीक है। महमूद गजनवी ने इसको रोटा जो है लूटा था। कब? 1025 ईस्वी में इस पर आक्रमण किया था और इसको लूट ले गया था, ठीक है। यहाँ पर जो भी धन वगैरह वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म की दीक्षा किसने दी? तो जैन धर्म की दीक्षा दी थी भद्रबाहु ने, ठीक है, भद्रबाहु ने। और चंद्रगुप्त मौर्य कौन थे? इन्होंने ही मौर्य वंश की स्थापना करी थी। किससे के साथ मिलकर? चाणक्य के साथ मिलकर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया था? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया था अकबर ने, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो पतंजलि, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ईसा मसीह का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, ठीक है, बैथलेहम, ठीक है, बैथलेहम में इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। फलस्तीनी क्या है? ये एक शहर है। कौन सा? फलस्तीनी शहर है, ठीक है, फलस्तीनी शहर है, option D. Next question, Aurangzeb के पिता का नाम क्या था? औरंगजेब के पिता का नाम शाहजहां था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नूरजहां किसकी या किस मुगल शासक की बेगम थी? तो राइट आंसर जहांगीर की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाभारत के रचनाकार कौन थे? तो महर्षि वेदव्यास जी थे। बेगम अख्तर का संबंध किससे है? तो बेगम अख्तर का संबंध है शास्त्रीय गायिका से, ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा हमारा, मृणालिनी साराभाई का संबंध किससे है? तो ये नृत्य से संबंध है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दिल्ली स्थित जंतर मंतर को किसने बनाया था? तो किसने बनाया था? महाराजा जय सिंह द्वितीय ने जंतर मंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाट्यशास्त्र नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? तो ये थे भरत मुनि। ये कई बार पूछा जाता है, इसको स्टार करके नोट डाउन कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट रख लें। विश्व इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो हेरोडोटस को ये कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है? इनकी एक वो थी रचना थी हिस्टोरिका में, इन्होंने हिस्ट्री की जानकारी दी थी सर्वप्रथम, तभी इनको क्या कहा जाता है? हेरोडोटस, इनको father of history. Next question, Harappa सभ्यता की लिपि क्या थी? तो भावचित्रात्मक लिपि थी, ठीक है, दाएं से बाईं और ये लिखी जाती थी, ठीक है। इसको बूस्ट्रोफेडस भी कहा जाता था, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, आग का आविष्कार किस काल में हुआ था? तो पूरा पाषाण काल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोथल किस घाटी का मुख्य बंदरगाह था? तो सिंधु घाटी का ये मुख्य बंदरगाह था। लोथल के बारे में हमने प्रीवियस ईयर जो प्रीवियस वीडियो में काफ़ी अच्छे से पढ़ा था। बाकी ये गुजरात में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा के किले में औरंगजेब ने किसे कैद करके रखा था? तो किसको कैद करके रखा था? ये रखा था शाहजहां को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल शासक का राज्याभिषेक दो बार हुआ था? तो औरंगजेब का हुआ था। गुरु अर्जन देव को फांसी की सजा किस मुगल शासक ने दी थी? तो ये था आपका जहांगीर, ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अष्टप्रधान किस शासक के मंत्रिमंडल में थे? तो अष्टप्रधान किस शासक के थे? शिवाजी के शासक में ये जो है मंत्रिमंडल में थे। इलाहाबाद की संधि कब हुई? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इलाहाबाद की संधि हुई थी आपका सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, इसको याद रखिएगा। किन दो के बीच हुई थी? रॉबर्ट क्लाइव जो कि गवर्नर था तथा आलम द्वितीय बारह अप्रैल सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ये आ, क्या हुई थी? संधि हुई थी रॉबर्ट क्लाइव और आलम द्वितीय जो कि मुगल शासक था इनके बीच। तो ये आज की वीडियो थी, बाकी जुड़े रहें UKPSC previous year paper के लिए और भी बहुत सारी जीके वीडियो के लिए।